आज सुनिये यह मोटिवेशनल कहानी सलाह नहीं साथ चाहिए. एक चिडिया थी, वह अपनी चोस से समुद्र का पानी लेकर बाहर फेक रही थी. दूर बैठी एक दूसरी चिडिया उसे ऐसा करते देखकर उसके पास गई और बोली तुम ऐसा क्यों कर रही हो? तो चिडिया ने जबाब दिया, इस समुद्र ने मेरे बच्चे को डुबा दिया है, अब मैं इस समुद्र को सुखा दूंगी. चिडिया थोड़ा मुस्कुराई और बोली, तुम पूरे जीवन ऐसा करती रहोगी, तो भी तुम समुद्र को सुखा नहीं पाऊगी. तब चि तीसरी चिडिया ने देखा, तो उसने भी पूछा, कि तुम दोनों ऐसा क्यों कर रही हो, तो दोनों चिडिया ने बोला, देना है तो साथ दो, सलाह की जरूरत नहीं. इस तरह से कई चिडिया एक साथ आईं, और उस चिडिया के साथ जुड़ती चली गएं. सब अपनी च उन्होंने भगवान विष्णू से कहा, भगवन अब मैं भी जा रहा हूँ, इस चिडिया का साथ देने. तो भगवान विष्णू ने कहा, तुम चिडिया से ये समुद्र नहीं सुखने वाला, तुम मत जाओ, क्योंकि तुम चले जाओगे, तो मेरा काम रुख जाएगा. तब गरुड देव ने कहा, प्रभु देना है तो साथ दीजिए, सलाह नहीं चाहिए. भगवान विष्णू इस पर गरुड देव का साथ देने के लिए नीचे आये, और उन्होंने समुद्र देवता से बोला कि आप इस चिडिया के बच्चे को लोटा दे, नहीं तो यह स समुद्र मैं सुखा दूँगा. समुद्र देवता डर गए, उन्होंने चिडिया के बच्चे को वापस कर दिया. दोस्तों, इसी तरह जीवन में भी हमें किसी के सलाह के जरुत नहीं पड़ती. साथ देने से हर काम सफल हो सकता है और संभव हो सकता है. इसलिए जीवन में क किसी को कोरी सलाह न दे, बलकि उसका साथ दे, उसके आगे बढ़ने में उसकी मदद करें. कहानी कैसी लगी? कमेंट करके जरूर बताईएगा. तथा मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें. मिलती हूँ. ऐसी ही एक नई और अनोखी कहानी के साथ धन्यवाद किसी नई नई नईरू में जरूर को लाहा है। झाल झाल